हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम पीयूष गोयल है। इस वीडियो में मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं word power made easy book जो norman lewis के द्वारा लिखित है। तो अगर आप कोई भी कंपटीशन एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर कोई भी कंपटीशन एग्ज़ाम देने वाले हैं, जैसे SSC CGL हुआ, SBI PO हुआ, CAT एग्ज़ाम हुआ या फिर GRE हुआ, तो जैसे हम कोई भी कंपटीशन एग्ज़ाम देते हैं उसमें इंग्लिश सेक्शन सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है। और इंग्लिश सेक्शन के अंदर वोकेब, वोकेब जो, वोकेब का जो सेक्शन है वो स्टूडेंट के लिए सबसे चैलेंजिंग पार्ट होता है। तो, तो दोस्तों, आज मैं इस आपके सामने word power made easy की पूरी कंप्लीट सीरीज़ लेके आया हूँ, जिसमें मैं आपको पूरी स्टार्टिंग से लेके आखिरी तक सब कुछ समझाऊँगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हम्म, इस वीडियो में मैं आपके सामने word power made easy का चैप्टर वन डिस्कस करने वाला हूं, जिसका नाम है how to talk about personalities. तो दोस्तों ये जो बुक है ना, सबसे कंसे-, पूरी बुक कंसंट्रेट है root words के ऊपर। अगर आपको किसी भी वर्ड का अगर रूट वर्ड पता है ना, तो आप ना आपके सामने कितने भी वर्ड्स आ जाए तो वो आपको उस, आपका 80 से 90% उस वर्ड को गेस कर लोगे उसका मतलब क्या है। तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं। इस, इस चैप्टर में पूरे टोटल 21 वर्ड्स है, जिसमें पहला है ईगो। ईगो का मतलब हुआ खुद, मतलब जैसे हम कुछ भी बोलते हैं, मैं ही सर्वशक्तिमान हूँ, जैसे वर्ड वाल, जैसे, जैसे सेंट्रम हुआ, सेंट्रम का मतलब सेंटर, मतलब मध्य भाग या बीच में। और मेनिया, मेनिया का मतलब हुआ मैडनेस, मैडनेस मैड। और इन तीनों वर्ड से रिलेटेड कुछ वर्ड्स है जो मैं आपको बताता हूँ। जैसे पहला है ईगोइस्ट। ईगोइस्ट का मतलब हुआ जो अपने, अपना फायदा देखता है, मतलब सेल्फिश होता है। इस मतलब ईगोइस्ट को कह सकते हैं सेल्फिश पर्सन। और अगला है ईगोटिस्ट। ईगोटिस्ट का मतलब हुआ कि मतलब मेरे से बढ़िया कोई नहीं, मतलब कोई आपके सामने सोसाइटी में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो सोचते, जो आपके सामने दिखावा करते हैं कि मैं, मैं सबसे सर्वशक्तिमान हूँ, बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हूँ और, और बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हूँ। ईगोसेंट्रिक का मतलब हुआ जो अपने आप का सोचता रहता है, मतलब उसको पूरी दुनिया से कोई मतलब नहीं, जो सिर्फ अपना फ़ायदा देखता है और पूरी दुनिया चाहे से उसके भाड़ में जाए, उसको कोई मतलब नहीं। और ईगोमेनिया का मतलब है जो अपने आप, जो अपने आप में व्यस्त रहता है, मतलब जो किसी चीज़ को सोच लेना बस वो उसी चीज़ को ही करता रहता है।